What's up guys, breaking news है कि ईरान का जो प्रेसिडेंट है उसको डिक्लेयर कर दिया गया है डेड, और जो जिस हेलीकॉप्टर में था बोल रहे हैं कि वहां पर कोई भी जिंदा नहीं बचा है। तो देखते हैं इसके ऊपर पूरी वीडियो में एनालिसिस होगा, मतलब डिटेल में पता लगेगा क्या कुछ हुआ है। तो PRASHANTDHAWAN सर की वीडियो है और क्या कुछ वर्ल्ड लीडर्स की इसके ऊपर रिएक्शन निकल के आया वो भी देखते हैं। तो चैनल पे तो प्लीज सब्सक्राइब वीडियो कर दे, लाइक 1 2 3 गो। हम्म, इसराइल का भी क्या कुछ कहना है इस पे?
नमस्कार and welcome you all to Study IQ। मैं हूं PRASHANTDHAWAN। ये बात अब कंफर्म हो चुकी है, ईरान के प्रेसिडेंट ebrahim raisi ये मर चुके हैं। मैं कहूंगा बहुत ज़्यादा अनफॉर्चुनेट है ईरान के लिए। अनफॉर्चुनेट आप कह लीजिए या फिर साजिश के अंडर ये सब हुआ है, मगर कितनी ज़रा अजीब बात है कि एक ही दिन में एक ही हेलीकॉप्टर में अचानक से ईरान के प्रेसिडेंट और इनके विदेश मंत्री दोनों मर जाते हैं।
साजिश
एक हैवी लॉस हुआ है ईरान की लीडरशिप को, और ईरान से जो सीन्स निकल के आ रहे हैं ये मैं आपको दिखाना चाहता हूँ।
फॉरेन मिनिस्टर में
यहाँ पे आप देख पाओगे रात भर ईरान की सड़कों पे इस तरीके से लोगों ने प्रार्थना करी है, प्रेयर मांगी है कि काश इनके प्रेसिडेंट बच जाएं।
अच्छा, रात भर।
और ऐसी बहुत सारी वीडियोस मैं आपको दिखा सकता हूँ। सड़कों पे लोग थे, कई लोग रो रहे थे, बट अनफॉर्चुनेटली रात भर सर्च ऑपरेशन कैरी आउट करने के बाद, कई कंट्रीज की इन्वॉल्वमेंट के बाद भी ईरान के प्रेसिडेंट नहीं बचे। ना मैं आपको बताना चाहता हूं कि किस तरीके से रशिया, टर्की, दुनिया भर के कंट्रीज यहाँ पे इन्वॉल्व हो गए थे और इवेंचुअली रिजल्ट क्या निकल के आया। देखिए, ईरान रीजन में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंट्री है। ईरान के काफ़ी अच्छे रिलेशन है आप कह सकते हैं इंडिया के साथ, इवन पाकिस्तान के साथ भी, रशिया टर्की के साथ।
हम्म,
तो जैसे ये न्यूज़ सामने आई कि प्रेसिडेंट रईसी बस मिल नहीं रहे, इनका हेलीकॉप्टर गायब हो चुका है, हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर ने यह ट्वीट करी कि मैं डीपली कंसर्न हूं कि ईरान के प्रेसिडेंट का हेलीकॉप्टर अभी बस मिल नहीं रहा है, गायब हो चुका है। और शहबाज शरीफ ने भी यहाँ पर यह बात कही कि काफ़ी डिस्ट्रेसिंग न्यूज़ सामने आ रही है ईरान के प्रेसिडेंट को लेकर। ना उसके बाद ना देखिए, ईरान की जो मिलिट्री है, ईरान के जो रेवोल्यूशनरी गार्ड हैं, वो तो azerbaijan के पास का जो यहाँ पे एरिया है ना, जहाँ पे ईरान के प्रेसिडेंट का हेलीकॉप्टर गायब हुआ था, इसको ढूंढ ही रहे थे। रशिया यहाँ पे बहुत ज़्यादा एक्टिव हो गया। रशिया और टर्की दोनों ने अपनी तरफ से टीम्स भेजनी स्टार्ट कर दी और हर तरफ से ईरान की हेल्प करने की कोशिश करी कि जो ये हेलीकॉप्टर है इनके प्रेसिडेंट का, जो लंबे समय तक गायब ही हो गया था, ये कहीं पर मिले तो सही, ये ढूंढ तो पाए।
रशिया
यहाँ पे आप देख पाएंगे article, since Vladimir Putin Iran के प्रेसिडेंट के बहुत ज़्यादा करीबी हैं, ईरान ने काफ़ी हेल्प भी करी है रशिया की यूक्रेन वॉर में। तो ईरान के प्रेसिडेंट का हेलीकॉप्टर जब गायब हो गया, उसको ढूंढने के लिए रशिया ने 47 रेस्क्यू स्पेशलिस्ट भी भेजे हेलीकॉप्टर को ढूंढने के लिए और इक्विपमेंट भी भेजा।
47 रेस्क्यूज
और देखो, इन दी एंड प्रॉब्लम यहाँ पर यही आ रही थी कि जिस जगह पे ebrahim raisi का हेलीकॉप्टर गायब हो गया था, वहां पे मौसम इतना ज़्यादा खराब था कि ईरान के रेवोल्यूशनरी गार्ड्स, ईरान की मिलिट्री कुछ कर नहीं पा रही थी। और आप सोच कर देखिए, ईरान के लोगों के लिए पूरी रात कितनी ज़्यादा नर्वसनेस के साथ बीती होगी, क्योंकि इनको पता था नहीं कि इनके प्रेसिडेंट बचे हैं या फिर मर चुके हैं।
बचे या नहीं,
बस इस एरिया में कॉन्स्टेंटली ये लोग सर्च कर रहे थे। और इवेंचुअली क्या होता है, कि टर्की का एक ड्रोन, जी हाँ एक टर्किश ड्रोन जो टर्की ने दिया था ईरान को सर्च मिशन के लिए, उसने एक जगह देखी जहाँ पे एक बड़ी क्रैश साइट का एक स्पॉट था। यहाँ पे आप देख पाओगे ये जो वीडियो है ये टर्किश ड्रोन से सामने आई है।
अच्छा इससे
साफ साफ आप नोट कर पाओगे ये एक इम्पैक्ट का एक बहुत बड़ा साइन है, कहीं से लग नहीं रहा कि कोई यहाँ पर बचा होगा, बट फिर भी रेस्क्यू टीम्स को भेजा गया यहाँ पर, कोशिश करी गई कि क्या
हाँ।
मिला नहीं है ना वहाँ पर।
पता कोई इंजर्ड यहाँ पर हो, कुछ पता लग जाए, बट साफ साफ लग रहा है कि ईरान के प्रेसिडेंट का हेलीकॉप्टर बहुत ज़्यादा तेज़ी से गिरा है। I mean
स्पीड में।
हम्म।
super hard landing हुई है यहाँ पर, कुछ बचा ही नहीं है यहाँ पे, बॉडी वगैरह भी दूर दूर से कुछ दिख ही नहीं रही है। और अगेन मैं यहाँ पर एक बात बोलूंगा, आप सोच कर देखिए कितनी अजीब बात है। तीन हेलीकॉप्टर थे ईरान के प्रेसिडेंट के काफिले में और तीनों में से गिरता भी कौन सा हेलीकॉप्टर है, वही हेलीकॉप्टर
जिसमें ये हाँ।
जिसमें ईरान प्रेसिडेंट है।
जिसमें ईरान के प्रेसिडेंट और इनके विदेश मंत्री थे। जो कोइंसिडेंस है ये इतना ज़रा अजीब है कि आप इसको एक्सप्लेन नहीं कर सकते।
हम्म।
अब यहाँ पे ऑब्वियसली आपके माइंड में एक क्वेश्चन आएगा कि इसराइल का क्या, इसराइल ने इस सब के बारे में क्या कहा है। देखो अभी तक मैंने आपको जो बताया ना, ये जानकारी आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट थी। अब आप समझ पाओगे कि इसराइल का जो रिएक्शन है इसको लेकर कई लोग इतने ज़्यादा सस्पिशन से क्यों देख रहे हैं। देखो रात भर सर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशन चला, पता था नहीं कि रईसी मरे या नहीं मरे।
हम्म।
आपने भी देखा होगा, इससे पहले जो मैंने वीडियो अपलोड करी है मैंने साफ साफ बता दिया था कि अभी बस क्रैश रिपोर्ट किया गया है, हमें पता नहीं है कि ईरान के प्रेसिडेंट मरे हैं
हम्म।
हम्म।
नहीं मरे, मगर इसराइल के ऑफिशियल्स को ऑलमोस्ट पक्का पता था कि हाँ मर चुके हैं। इसराइल के ऑफिशियल्स के पास जब मीडिया पहुंचा तो उनका पहला जवाब यही था, हाँ देखिए पता है मर चुके हैं मगर हमारा हाथ नहीं है। मीडिया वाले यही बात देखकर काफ़ी हद तक शॉक्ड हो गए कि हम ये तो पूछने आए नहीं थे कि बचे हैं मरे हैं, आपने तो खुद ही
कि हाँ।
हम्म।
कंफर्म कर दिया। बट ये बहुत ही इंटरेस्टिंग है कि इसराइल को पहले ही काफ़ी हद तक आइडिया लग गया था कि ये मर चुके हैं। हालांकि इसराइल ने ऑफिशियली कह दिया है कि कोई भी इनकी इन्वॉल्वमेंट यहाँ पर है नहीं।
इन्वॉल्वमेंट नहीं है।
और टू बी ऑनेस्ट देखिए, इसराइल की इन्वॉल्वमेंट इस केस में साबित कर पाना बहुत ही मुश्किल होगा, अनलेस ईरान के अंदर बहुत ज़्यादा डीप इनके स्पाइस छुपे हुए हैं इसराइल के, जिन्होंने प्रेसिडेंट के हेलीकॉप्टर में कुछ सैबोटाज कर दिया, कुछ बॉम्ब डाल दिया, कुछ
भाई इतना बहुत डिफिकल्ट है।
ये तो हाँ।
गॉड नोस क्या हुआ होगा हमें पता नहीं है। बट जो भी ये हुआ है ये ईरान की धरती पे हुआ है। इसराइल का कोई फाइटर जेट, कोई मिसाइल आसपास दिखा नहीं था, तो इसराइल पे देखिए डायरेक्ट कोई आरोप लगा भी नहीं सकता।
मिसाइल आया नहीं दूर दूर तक। ब्लेम डाल नहीं सकते डायरेक्ट बिल्कुल भी।
ऑब्वियसली यूएस में और इसराइल में इस बात को लेकर खुशी है कि ईरान के प्रेसिडेंट मारे गए हैं। यूएसए के एक लॉ मेकर ने तो ओपनली यही कह दिया कि गुड रिडंस, अच्छा हुआ ये आदमी मारा गया। ये यूएसए के लॉ मेकर का बयान है, मैं कहूँगा काफ़ी इनसेंसिटिव है। मगर यूएस और इसराइल में आप कह लीजिए बहुत ज़्यादा एनिमोसिटी है टुवर्ड्स ईरान, तो इनके प्रेसिडेंट के मरने पे भी इस टाइप का रिएक्शन आ रहा है फ्रॉम यूएस।
वही।
और अगर यहाँ पे आपका क्वेश्चन ये सामने आ रहा है कि मान लीजिए अभी इन्वेस्टिगेशन होती है इस इलाके में और कुछ एक संकेत मिल जाता है कि इसराइल के एजेंट्स यहाँ पे इन्वॉल्व थे, कुछ एक प्रूफ मिल जाता है कहीं से ईरान को कि इसराइल की यहाँ पर इन्वॉल्वमेंट थी, तो उस केस में क्या होगा?
कुछ फिशी है।
उस केस में देखिए ईरान एक्शन लेगा। मैं आपको बता दूं अभी इन्वेस्टिगेशन ये लोग करेंगे कि ये सब हुआ कैसे है।
हुआ कैसे?
तब तक वैसे मैं आपको ये बता दूं, ऐसा नहीं है कि अब ईरान में अचानक से लीडरशिप की कमी हो जाएगी, कंट्री बिखर सकता है, ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि ईरान में जो सबसे ज़्यादा पावरफुल आदमी है वो है आयतुल्लाह अली खमेनी। यहाँ पे आप देख पाएंगे ये है supreme leader of Iran.
supreme leader
इनके नीचे आते थे प्रेसिडेंट इनके ebrahim raisi जो अब नहीं रहे।
प्रेसिडेंट, अच्छा सबसे ऊपर हो
उसके अलावा judiciary, parliament, guardian council, armed forces सब इनके नीचे हैं। तो जब तक ये अपनी पोजीशन में बने हुए हैं तब तक ईरान कुछ ऐसा नहीं है डिस्टेबलाइज होने वाला है, पॉलिटिकल क्राइसिस यहाँ पे आ जाएगा।
तो इतना कुछ पावर में कोई
बट डेफिनेटली आने
प्रेसिडेंट से भी ऊपर
हम्म।
वाले कुछ दिन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। अगर ईरान ने एक डायरेक्ट आरोप लगा दिया इसराइल पर तो वापस इसराइल ईरान की टेंशन्स रीजन में बढ़ सकती
तो
दोबारा से हाँ
है।
हाँ हाँ।
बढ़ सकती है।
तो अभी देखिए इस टॉपिक से रिलेटेड बहुत सी डेवलपमेंट्स आएंगी, कुछ मेजर अपडेट्स होती है तो मैं आपके लिए बाद में अपडेटेड वीडियो ले आऊंगा।
और भाई देखो अभी इन्वॉल्वमेंट तो कह नहीं सकते पहली बात तो किसी की भी, क्योंकि यहाँ पर अभी
हाँ, और वो हो सकता है ऐसे ही बोला हो क्योंकि जिस तरीके से क्रैश दिखा हुआ है ना वो, तो हो सकता है वैसे भी बोला हो कि हाँ।
हाँ हाँ वे, और जैसे बता रहे वेदर वहाँ का बहुत खराब था, तो मे बी वेदर की वजह से भी हो सकता है।
हम्म।
इंडिया में भी याद होगा हुआ था जब हेलीकॉप्टर क्रैश हुआ था।
हम्म। हाँ, विपिन थे।
और हाँ जो हमारे वो थे आ, बाकी अगर मैं बात करूँ यहाँ पर तो देखो एक आ, मतलब जब भी कुछ ऐसा होता है तो नो डाउट उस कंट्री में डिस्ट्रेस वाला माहौल हो जाता है, क्योंकि एक लीडर गया उनका बहुत बड़ा जो कि मतलब देश को कहीं ना कहीं संभाल रहा होता है।
हम्म, लेट होता है हाँ। हम्म।
तो लेकिन अभी जिस भी तरीके से है, कुछ लोग मतलब जैसे इसराइल है और यूएस, उसको बिल्कुल फर्क नहीं पड़ता।
हाँ, लेकिन ये फर्क है, अगर जैसे इंडिया के अगर कोई दुश्मन देश भी होंगे ना, वहां अगर कोई ऐसा बड़ा लीडर वो होता है तो इंडिया कभी ऐसा नहीं बोलेगा कि हाँ अंटिल अब देखो जैसे ये था, कौन था, ओसामा बिन लादेन, जो प्रॉपर हाँ था कि भाई टेररिस्ट था, उस उसकी तो खैर नहीं बोल सकते ऐसे।
और हाँ हाँ हम्म लेकिन रशिया ने वहां हेल्प भी भेजी, और इंडिया के रिलेशंस तो ईरान के वैसे भी अच्छे चाबहार पोर्ट के लिए भी हो गया
लेकिन अगर कोई ऐसा है हाँ। हाँ, इंडिया के तो टर्की से कहाँ थे, उसके बाद भी सबसे पहले गया ना वहां पे उनके हेल्प करने।
गया। और अभी जैसे रशिया ने भी हेल्प भेजी है, वो ड्रोन शॉट से पता लगा, तो अभी इन्वेस्टिगेशन चलेगी और अगर कुछ हुआ तो मुझे लगता है कि सिचुएशन एस्केलेट हो सकती है।
हम्म। हम्म। बट ये भी है, जैसे बोला ना कि मौसम खराब था तो तीनों ही प्लेन के लिए खराब था मौसम, तो फिर हाँ, बट ये है कि कुछ नहीं पता।
नहीं वो देख खराब तो क्या होता है, जैसे रोड खराब होता है सारी गाड़ियां थोड़ी गिर जाती है, वो तो होता भी है।
हाँ। हम्म।
कई बार सिचुएशन कुछ फॉल्ट हो गया होगा इंजन में, कुछ भी है, देखते आगे क्या पता लगता है। ब्लैक बॉक्स कहते हैं ना, वो होता है, उसमें काफी चीजें पता लगती है, तो पता लगेगा कि ब्लैक बॉक्स में क्या कुछ है, क्योंकि जब कुछ ऐसी सिचुएशन आती है तो जो पायलट होता है वो बता देता है कि भैया ऐसा ऐसा कुछ हो रहा है, तो वो आवाज़ रिकॉर्ड होती है ब्लैक बॉक्स में।
हाँ हाँ, उसमें हाँ रिकॉर्ड होती। हम्म। उसमें हाँ।
तो वो जब रिकवर होगा तो उससे भी मेरे हिसाब से काफ़ी डिटेल सामने आएंगी कि, कि कुछ मेल फंक्शन हुआ था, क्या प्लेन आउट ऑफ कंट्रोल हो गया था, या किस चीज़ से टकरा गए थे, क्या हुआ। देखते हैं क्या डेवलपमेंट आती है आगे। बाकी भैया सीधी सी बात यह है कि ऐसा होता है तो कुछ भी एक कंट्री के लिए बहुत शॉकिंग होता है जिस कंट्री के साथ ही होता है।
हाँ।
देखते हैं इस पर जो भी डेवलपमेंट आएगा तो आप लोग जरूर शेयर करेंगे। Bye bye, take care.